तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bhindi ki sabji की recipe, वो भी बिल्कुल नए अंदाज में, बिल्कुल नया तरीका है, नया स्वाद है। आपको एक बार ये भिंडी बना लोगे ना तो बार बार बनाने पर मजबूर हो जाओगे। तो देरी किस बात की, चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम भिंडी लिया है और भिंडी को अच्छे से वॉश करके कुछ इतने टुकड़ों में कट कर लिया है। यानी कि यहाँ पे मैंने तीन भिंडी को साइड में रख दिया है आपको बताने के लिए कि मैंने किस तरह से इसको कट किया है। तो ये देखिए, भिंडी का जो ऊपर वाला पार्ट है उसको हटा दीजिए और भिंडी में एक चीरा लगा लीजिए और तीन से चार टुकड़ों में कट कर लीजिए, क्योंकि मेरी भिंडी जो है थोड़ा बड़े साइज की है इसलिए मैंने दो से तीन टुकड़े कर लिए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपकी भिंडी छोटे साइज़ की है तो दो ही टुकड़े रहने दीजिए, वो भी बढ़िया रहेगा। तो भिंडी में मैंने चीरा इसलिए लगाया है क्योंकि हम जो बढ़िया सी अलग तरीके से मसाला बनाएंगे ना, वो सारा मसाला अच्छे से भिंडी में अंदर तक का चले जाए तो टेस्टी और बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे हमारी भिंडी जो है वो कट कर रेडी हो गई है। तो छोटे छोटे प्याज जो होते हैं मैंने वो लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके पास बड़े प्याज है उसको भी इस तरह से कट कर लीजिए, ज़्यादा बड़े नहीं होना चाहिए। देखिए टुकड़े में कट करना है इस तरह से। तो चलिए मैं प्याज को जो है कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे हमारा प्याज जो है रेडी हो गया है और तीन टमाटर लिया है मैंने, इतने बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है अच्छे से, ज़्यादा ना बड़े हो ना ही ज़्यादा छोटे हो, बिल्कुल इसी तरह से हो। तो चलिए अब गैस स्टोव की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया और थोड़ा सी मैंने जीरे को भी ऐड कर लिया है। साथ ही इसमें हम थोड़ा कड़ी पत्ता ऐड करेंगे जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा हमें। अगर आप चाहो तो हींग भी ऐड कर सकते हो। और साथ ही मैं तीन मिर्चें भी ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल फ्रेश है, बीच में से चीरा लगा के मैंने डाल दिया है। अब प्याज की बारी है तो प्याज को भी डाल देंगे इसमें। तो प्याज हमें पूरा डाल देना है और थोड़ा सा इसको चला लेंगे और हल्का हल्का पकाएंगे इसको, ज़्यादा इसको कलर नहीं आने देना है, हल्का सी कलर आ जाए तो हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। तो देखिए ये जो प्याज है इसके पेटल्स इस तरह से निकल रहे हैं, मैं आपको देखिए जूम करके दिखा देती हूँ। ये देखिए हमने प्याज को इस तरह से क्यों कट किया था, क्योंकि इसके पेटल्स निकलते हैं ना तो सब्जी और भी खूबसूरत दिखती है और टेस्ट में तो लाजवाब तो होता ही है। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से इसका कलर आ रहा है, तो बहुत ही बढ़िया लगती है सब्जी दोस्तों। एक बार तो आप मेरे कहने पे ज़रूर इस तरह से ट्राई करो, आप लोग उंगलियां चाटते रह जाओगे, इतनी बढ़िया आपकी bhindi ki sabji बनकर तैयार होगी। तो अब बारी है कुछ सूखे मसाले ऐड करने की। तो यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है एक छोटा चम्मच, थोड़ा सा मिक्स करेंगे और इसमें ऐड करेंगे काश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सी रेड चिली पाउडर। दोस्तों तीखापन आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हो, तो टेस्ट जितना आपको पसंद है तीखा वो हिसाब से आप रख लीजिए। तो मिक्स कर लीजिए और इसको थोड़ा सा भुनेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे टमाटर। चलिए टमाटर को ऐड कर लेते हैं और हम इसमें साथ ही ऐड कर लेंगे भिंडी। इसको टमाटर को अच्छे से भूनना नहीं है, भिंडी भी साथ में इसके डाल देंगे। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे नमक ऐड कर लीजिए ताकि भिंडी में और टमाटर अच्छे से गल जाए, सॉफ्ट हो जाए और बढ़िया सी टेस्ट बने। तो चलिए नमक को भी ऐड कर लेते हैं, फिर साथ ही मिक्स करेंगे तो अच्छा होएगा। टमाटर और भिंडी सब मसाले जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तभी। तो देखिए नमक मैंने ले लिया है, हाथों से ही डाल दिया। वो होता है ना एक अंदाज़ा, मैं अपने घर में मैंने आपको बताया है कि इसी तरह से कुकिंग कर लेती हूँ, हाथों से ही सब मसाले जो है डाल देती हूँ। तो देखिए अच्छे से आप मिक्स करना है। नमक को तो मैंने डाल दिया है। इसको दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकाएं, फिर एक बार चला लें, फिर तीन से चार मिनट के लिए आप पका लीजिए। तो इसको मैं ढक के बना लेती हूँ दोस्तों, बीच में एक बार चला लूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पाँच मिनट भी हो गए हैं और हमारी भिंडी बिल्कुल रेडी हो गई है। बीच में एक बार मैंने चला लिया था, आप देख सकते हो कितनी बढ़िया भिंडी हमारी बनकर तैयार हुई है। तो दोस्तों आप इस तरह से भिंडी ज़रूर बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। मेरे तरीके से मेरी रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए और साथ ही comments करना मत भूलिएगा कितनी स्वादिष्ट भिंडी बनी है आपकी। तो दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए। देखिए कितनी सी यम्मी बनी है, गर्मा गर्म रोटी के साथ खा सकते हो आप, इंजॉय कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये रेसिपी वीडियो पसंद आया होगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।